दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र GS दृष्टि आर्थिक एवं सामाजिक विकास के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है विभिन्न परीक्षाओं के लिए उपयोगी टॉपिक जनसांख्यिकी से संबंधित प्रमुख अवधारणाएँ। इसमें आप जनसंख्या, जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत, जनांकिकी संक्रमण के सिद्धांत, जनगणना में प्रयुक्त विभिन्न शब्दावलियाँ जैसे जनसंख्या घनत्व, लिंगानुपात, दशकीय वृद्धि दर, नगरीय क्षेत्र और शहर के प्रमुख परिभाषा तत्वों और अवधारणाओं को जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक जनसांख्यिकी, जनगणना, जनगणना की प्रमुख शब्दावलियाँ, जनांकिकी संक्रमण के सिद्धांत, जनसंख्या के सिद्धांत आदि से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। सबसे पहले आइए जानते हैं जनसांख्यिकी किसे कहते हैं। दोस्तों जनसांख्यिकी को इंग्लिश में डेमोग्राफी कहा जाता है और जनसांख्यिकी या डेमोग्राफी ये जनसंख्या का सुव्यवस्थित अध्ययन है, यानी जनसंख्या का सुव्यवस्थित अध्ययन जनसांख्यिकी कहलाता है। दोस्तों इसको जनांकिकी भी कहा जाता है और इसकी उत्पत्ति ग्रीक भाषा के डेमोस प्लस ग्रैफो शब्द से हुआ है। इसमें डेमोस का अर्थ होता है जनता यानी लोग और ग्रैफो का अर्थ होता है लिखना या अंकित करना। तो दोस्तों जनता या जनसंख्या का सुव्यवस्थित अध्ययन डेमोग्राफी कहलाता है। अब आइए जानते हैं जनसंख्या या पॉपुलेशन क्या होती है। दोस्तों जनसंख्या परिवर्तनशील होती है, इसकी संख्या, वितरण और संगठन में लगातार परिवर्तन होता है। यह परिवर्तन तीन प्रक्रियाओं जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास के आपसी संयोजन के प्रभाव के कारण होता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों जनसंख्या, लोगों की जो संख्या है उसको जनसंख्या कहते हैं और जनसंख्या परिवर्तनशील होती है, इसकी संख्या, वितरण और संगठन में लगातार परिवर्तन या बदलाव होता रहता है और ये परिवर्तन तीन प्रक्रियाओं जन्म, मृत्यु और प्रवास के आपसी संयोजन के प्रभाव के कारण होता है। सबसे पहले आइए जानते हैं दोस्तों जनसंख्या वृद्धि क्या है। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, आप जान लीजिए कि जनसंख्या वृद्धि का अर्थ है किसी विशेष समय अंतराल जैसे 10 वर्षों के भीतर किसी देश या राज्य के निवासियों की संख्या में परिवर्तन जनसंख्या वृद्धि कहलाती है। तो याद रखिएगा जनसंख्या वृद्धि का अर्थ किसी विशेष समय अंतराल, जैसे अपने यहाँ जो मानक है वो 10 वर्ष का मानक है, तो 10 वर्ष के भीतर किसी देश या राज्य के निवासियों की संख्या में परिवर्तन जनसंख्या वृद्धि कहलाता है और ये परिवर्तन धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकता है। जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि जो होती है जन्म दर, मृत्यु दर यानी जन्म दर और मृत्यु दर के बीच के अंतर को जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि कहा जाता है। तो याद रखिएगा जनसंख्या वृद्धि किसी विशेष समय अंतराल में किसी देश या राज्य के निवासियों की संख्या में परिवर्तन को कहते हैं।
और ये परिवर्तन धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकता है। और जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि दर अगर आपसे पूछा जाए तो ये जन्म दर माइनस मृत्यु दर यानी जन्म दर और मृत्यु दर के बीच का अंतर जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि है। अब आइए जानते हैं जन्म दर यानी बर्थ रेट क्या होता है। तो दोस्तों बहुत ही सामान्य शब्दावली है, जनगणना में प्रयुक्त होती है। जन्म दर क्या है तो बहुत ही आसानी से आप इसको समझ सकते हैं कि एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में जितने जीवित बच्चों का जन्म होता है उसे जन्म दर या बर्थ रेट कहते हैं। तो ये संख्या एक हज़ार, देखिए प्रति एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में जितने जीवित बच्चों का जन्म होता है उसे जन्म दर कहते हैं। और इसी तरह मृत्यु दर भी है कि एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में मरने वाले की संख्या को डेथ रेट या मृत्यु दर कहा जाता है। और आप जान लीजिए कि भारत की जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारणों में क्या है। तो दोस्तों भारत में जो जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारण ये हैं कि सुविधाओं, स्वास्थ्य सुविधाओं, रहन सहन, खान पान में जो अंतर आया है या जो गुणवत्ता में सुधार हुआ है, इससे मृत्यु दर में गिरावट हुई है और जन्म दर में वृद्धि हुई है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है अगर जो भारत की जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारणों की बात की जाए तो मृत्यु दर में तीव्र गिरावट यानी मृत्यु दर में कमी और जन्म दर में वृद्धि, ये भारत की जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारण हैं। अब आइए देखते हैं प्रवास किसे कहते हैं। दोस्तों लोगों का एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चले जाना प्रवास कहलाता है। और प्रवास जो है दो प्रकार से हो सकता है, एक तो आंतरिक प्रवास यानी देश के भीतर और दूसरा अंतर्राष्ट्रीय यानी देशों के मध्य। जैसे आंतरिक प्रवास जो होता है, उत्तर प्रदेश के काफ़ी अधिक लोग दिल्ली, मुंबई आदि बड़े शहरों में जाते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय प्रयास प्रवास में आप देख सकते हैं भारत के बहुत सारे लोग कनाडा, मध्य पूर्व एशिया और अन्य देशों में प्रवास करते हैं, वहाँ जाकर दूसरे क्षेत्र में चले जाते हैं, उसे अंतर्राष्ट्रीय प्रवास कहते हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख सिद्धांत या थियरीज ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ। दोस्तों जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख सिद्धांतों की जब बात आती है तो इसमें सबसे पहले माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत है। दोस्तों जन <clears throat> माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत, फिर अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत और देखिए जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत। तो सबसे पहले <clears throat> इसमें माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत की बात करें तो दोस्तों माल्थस का कहना ये है कि जनसंख्या वृद्धि ज्यामिति दर से होती है, यानी एक दो चार पाँच, एक दो चार आठ सोलह, जबकि खाद्यान्न की वृद्धि अंक गणितीय दर से one two three four five की तरह से होती है। और इसका परिणाम ये होता है कि जनसंख्या और संसाधन में असंतुलन हो जाता है। जैसे हमारे पास कोई संसाधन ये जैसे दस लोगों के लिए है, लेकिन अगर हम इस संसाधनों को बढ़ाएंगे तो अधिक से अधिक जब हम बढ़ाएंगे तो एक, एक दो तीन कर सकते हैं। लेकिन माल्थस का कहना है कि जो जनसंख्या वृद्धि ज्यामिति दर से होती है तो एक के बाद दो, दो के बाद चार के बाद आठ, तो ऐसे, तो इस तरह से जो असंतुलन उत्पन्न होता है उससे संसाधनों में कमी हो जाती है। और इसका सीधा प्रभाव ये है कि असंतुलन नियंत्रण करना पड़ता है। इसके उपायों में प्राकृतिक और नैसर्गिक प्रतिबंध और नैतिक या निवारक प्रतिबंध लगाने पड़ते हैं। दोस्तों, असंतुलन नियंत्रण के लिए प्राकृतिक और नैसर्गिक प्रतिबंधों में अकाल, भुखमरी, बाढ़, भूकंप, ज्वालामुखी, महामारी, युद्ध आदि आ जाते हैं और इससे जनसंख्या का नियंत्रण होता है। और दूसरा ये तो संयमित जीवन, ब्रह्मचर्य, विवाह न करना या देर से विवाह करना, ये सभी जनसंख्या और संसाधन में असंतुलन के नैतिक या निवारक प्रतिबंध हैं। दोस्तों, नैतिक प्रतिबंध को माल्थस ने जनसंख्या नियंत्रण के लिए सही उपाय माना है और कृत्रिम साधनों से अवरोध को माल्थस ने अधर्म और पाप माना है। माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत के बाद आइए जानते हैं अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कि इसको एक ग्राफ के द्वारा प्रदर्शित किया गया है और यहाँ पर एक्स एक्सिस पे आप देख सकते हैं औसत उत्पाद या प्रति व्यक्ति आय और यहाँ जनसंख्या आकार दर्शाया गया है। और अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत को आदर्श और सर्वोत्तम जनसंख्या सिद्धांत भी कहते हैं और इसमें लाभ जैसे जैसे बढ़ता है तो अल्प जनसंख्या ये अनुकूलतम की स्थिति में आता है, जनसंख्या अल्प होती है, लेकिन जनाधिक्य या अति जनसंख्या ये घटते लाभ को प्रदर्शित करता है। और आप जान लीजिए जनसंख्या वृद्धि के अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत में जो फार्मूला है m is equal to A minus O by O, यानी यम असंतुलन की मात्रा ये है और ए वास्तविक जनसंख्या है और ओ ऑप्टिमम पॉपुलेशन यानी आदर्श जनसंख्या है। तो असंतुलन की मात्रा अगर जो मापनी हो तो वास्तविक जनसंख्या माइनस आदर्श जनसंख्या बटे आदर्श जनसंख्या के इस सूत्र से हम अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत में जो है ये इसका आगणन कर सकते हैं।
अब आइए देखते हैं दोस्तों जनांकिकी संक्रमण के सिद्धांत। जनांकिकी संक्रमण या किसी भी देश में जनसंख्या का जो विकास होता है, जनसंख्या की वृद्धि होती है, कई चरणों से होकर गुजरती है। इसमें प्रथम चरण या प्रथम अवस्था में उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर होती है। द्वितीय अवस्था में उच्च जन्म दर और निम्न मृत्यु दर, और इसी में द्वितीय अवस्था में जनसंख्या विस्फोट की स्थिति होती है। ये विकासशील देशों की विशेषता है। जनांकिकी संक्रमण का जो तृतीय अवस्था है दोस्तों, इसमें निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर होती है और इसमें लोग जानते हैं कि छोटा परिवार शिक्षित समाज, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और चतुर्थ अवस्था जनांकिकी संक्रमण की ये स्थिर अवस्था हो जाती है, इसमें जन्म और मृत्यु दर दोनों ही कम होती है और ये विकसित देशों की विशेषता है। अब आइए देखते हैं भारत में जनसंख्या के संक्रमण काल से संबंधित प्रमुख तथ्यों को। दोस्तों, भारत में अगर जो जनसंख्या संक्रमण की बात करें तो यहाँ पे पहली अवस्था जिसमें उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर होती है, ये 1901 से 1921 तक रही और इसमें देश की जनसंख्या में धीमी गति से वृद्धि हुई। द्वितीय अवस्था उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ इक्यावन तक रही, इसमें उच्च जन्म दर और निम्न मृत्यु दर रहता है, लेकिन भारत में 1921 से उन्नीस सौ इक्यावन तक देश की जनसंख्या लगभग स्थिर दर से उत्तरोत्तर बढ़ती रही। तृतीय अवस्था की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी तक देश की जनसंख्या में अधिक तेजी से वृद्धि हुई और यहाँ पर निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर होता है तृतीय अवस्था में, लेकिन भारत की स्थिति में उन्नीस सौ इक्यावन से इक्यासी तक में देश की जनसंख्या में बहुत तेज़ी से वृद्धि हुई। और चौथी अवस्था भारत में उन्नीस सौ इक्यासी से 2011 तक रहे, जब देश की जनसंख्या में वृद्धि हुई लेकिन वृद्धि दर में गिरावट का रुख भी जारी रहा। तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं परीक्षाओं के लिए। प्रथम अवस्था 1901 से 1921 का कारण उच्च जन्म दर के साथ विद्यमान उच्च मृत्यु दर रहा। देश में भीषण अकाल और महामारी के चलते जनसंख्या में उच्च मृत्यु दर की प्रवृत्ति थी। द्वितीय अवस्था 1921 से उन्नीस सौ इक्यावन तक था और इसमें जनसंख्या वृद्धि का मुख्य कारण अकाल और महामारी पर नियंत्रण से हुआ। और आप इसमें देख लीजिए कि इसमें मृत्यु दर कम, मृत्यु दर में कमी आई, मृत्यु दर घटी लेकिन जन्म दर में कोई कमी नहीं हुई। और वर्ष 1921 को ग्रेट डिवाइडिंग ईयर या महान विभाजक वर्ष के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, तृतीय अवस्था उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी में जनसंख्या में तीव्र वृद्धि का कारण इस अवधि में मृत्यु दर का लगातार घटते जाना और जन्म दर में लगभग स्थिरता की स्थिति का बना रहना था। चौथी अवस्था भारत में उन्नीस सौ इक्यासी से 2011 तक रहा। इसका प्रमुख कारण लोगों में छोटे परिवार की अवधारणा बलवती हुई और जन्म दर में मामूली सी गिरावट आई है, तो इसको हम चौथी अवस्था कह सकते हैं।
कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। 1911 से 21 के दशक में जनसंख्या वृद्धि में गिरावट आई थी। विश्व जनसंख्या दिवस प्रतिवर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है। 15 नवंबर 2022 को विश्व जनसंख्या 8 बिलियन हो गई है। तो ये करेंट आंकड़ा है। 15 नवंबर 2022 को विश्व की जनसंख्या 8 बिलियन हुई है। भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जनजात अनुसूचित जातियों की संख्या किस प्रदेश में है? तो ये उत्तर प्रदेश में। और भारत में अनुसूचित जनजातियों की संख्या सर्वाधिक है मध्य प्रदेश में। एक और महत्वपूर्ण तथ्य है दोस्तों, परंपरावादी अर्थशास्त्री थॉमस रॉबर्ट माल्थस इंग्लैंड के थे और इनके द्वारा वर्ष सत्रह में सबसे पहले जनसंख्या के सिद्धांत पर एक निबंध प्रिंसिपल्स ऑफ पॉपुलेशन प्रकाशित किया गया था। अब आइए देख लेते हैं दोस्तों जनगणना की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में जो भारत के संबंध में है। दोस्तों, प्राचीन काल में जनगणना होने का संदर्भ जो है कौटिल्य और प्लूटोमी के रचित ग्रंथों में मिलता है और मुगल काल में जनगणना का उल्लेख अबुल फजल की रचना आईने अकबरी में है। आधुनिक प्रणाली सबसे महत्वपूर्ण है कि आधुनिक प्रणाली की सर्वप्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो के शासनकाल में 1872 में हुई और जनगणना का क्रमवार आकलन यानी प्रथम नियमित जनगणना वर्ष उन्नीस, अब वर्ष अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में हुई और वर्तमान तक नियमित रूप से प्रत्येक 10 वर्ष के बाद जनगणना संपन्न कराया जाता रहा है। दोस्तों 2011 की जनगणना 1872 से लगातार 15वीं और स्वतंत्र भारत की 7वीं जनगणना रही। 2021 में जनगणना नहीं हो पाई और ये वैश्विक महामारी कोरोना के कारण। अब आइए देखते हैं जनगणना की या जनसंख्या के प्रमुख शब्दावलियों के बारे में। सबसे पहले इसमें हम जनसंख्या घनत्व या डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन के बारे में जानेंगे। दोस्तों, जनसंख्या घनत्व जो है वो देश या स्थान विशेष के कुल क्षेत्रफल और देश या स्थान विशेष की कुल जनसंख्या और कुल क्षेत्रफल का अनुपात होता है। इसको व्यक्ति भूमि अनुपात कहते हैं। जनसंख्या घनत्व निकालने के लिए आप किसी देश या स्थान विशेष की कुल जनसंख्या का को दोस्तों देश के स्थान विशेष के कुल क्षेत्रफल से भाग करके जनसंख्या घनत्व प्राप्त कर सकते हैं। इसको मैन लैंड लैंड रेशियो भी कहा जाता है। लिंगानुपात यानी सेक्स रेशियो क्या है? दोस्तों, प्रति 1000 पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या को लिंगानुपात के रूप में व्यक्त किया जाता है। लिंगानुपात बराबर स्त्रियों की संख्या बटे पुरुषों की संख्या इंटू वन थाउजेंड। तो याद रखिएगा, प्रति 1000 पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या को लिंगानुपात कहा जाता है।
शिशु लिंगानुपात या चाइल्ड सेक्स रेशियो क्या है? दोस्तों, प्रति एक हज़ार बालक, देखिए जीरो से छः वर्ष में ये माना जाता है, शिशु लिंगानुपात की गणना जीरो से सिक्स ईयर के क्रम में होती है। तो प्रति एक हज़ार बालकों की तुलना में जीरो से छः वर्ष के बालिकाओं की संख्या को शिशु लिंगानुपात कहा जाता है। शिशु लिंगानुपात जीरो से छः वर्ष बालिकाओं की संख्या बटे बालकों की संख्या इंटू वन थाउजेंड। तो याद रखिएगा, जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग के प्रति एक हज़ार बालकों की तुलना में जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग की बालिकाओं की संख्या को शिशु लिंगानुपात कहा जाता है। अगला टर्म है दोस्तों दशकीय वृद्धि दर। तो दशकीय वृद्धि दर क्या है? ये दस वर्षों के मध्य, जैसे 2001 से 2011 के मध्य जनसंख्या में हुई प्रतिशत वृद्धि दर को व्यक्त करता है। दस की वृद्धि दर दस वर्षों के मध्य जनसंख्या में हुई प्रतिशत वृद्धि दर को दस की वृद्धि दर कहा जाता है। दस की वृद्धि दर को डिकेडल ग्रोथ रेट कहा जाता है, डीजीआर। डीजीआर वर्तमान जनसंख्या माइनस पूर्व जनसंख्या बटे पूर्व जनसंख्या इंटू हंड्रेड, इसको प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है। साक्षरता दर या लिटरेसी रेट किसे कहते हैं? दोस्तों देखिए, इसमें मानक सात वर्ष है, याद रखिएगा। सात वर्ष और उससे अधिक आयु वाली कुल जनसंख्या में साक्षरों के प्रतिशत को जनसंख्या की साक्षरता दर कहते हैं। साक्षरता दर साक्षरों की संख्या बटे सेवन प्लस आयु वर्ग वाली जनसंख्या इंटू हंड्रेड, यानी एक सात वर्ष और उससे अधिक आयु का जो व्यक्ति किसी भाषा को समझ सकता हो, उसे लिख सकता हो और पढ़ सकता हो, वो लिटरेट यानी साक्षर कहा जाता है। और यदि कोई व्यक्ति जो न तो पढ़ सकता है न ही लिख सकता है अथवा किसी भाषा को पढ़ सकता है किंतु लिख नहीं सकता, वो निरक्षर कहा जाता है। छः वर्ष अथवा उससे कम आयु के सभी बच्चों को, चाहे वे स्कूल भी जाते हों और कुछ लिखना पढ़ना भी सीख गए हों, उनको साक्षर की श्रेणी में नहीं रखा जाएगा। अब आइए जानते हैं दोस्तों नगरीय क्षेत्र या अर्बन एरिया के बारे में। अर्बन एरिया किसे कहते हैं? दोस्तों जनगणना 2001 के अनुसार ऐसे सभी स्थान जहां नगरपालिका यानी म्यूनिसिपैलिटी, नगर निगम यानी कॉरपोरेशन, छावनी बोर्ड यानी कंटेनमेंट बोर्ड या अधिसूचित नगर क्षेत्र समिति नोटिफाइड टाउन एरिया कमेटी शामिल हों, नगरीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। और ये तीन शर्तें पूरी करते हों तो उनको नगर क्षेत्र या नगरीय क्षेत्र में शामिल किया जाएगा। उस क्षेत्र की न्यूनतम जनसंख्या पाँच हज़ार हो, कार्यशील पुरुषों का न्यूनतम पचहत्तर प्रतिशत यानी तीन चौथाई गैर कृषि कार्यों में लगा हो, नॉन एग्रीकल्चर कार्यों में, और जनसंख्या घनत्व या डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन वहाँ कम से कम 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हों, तो ऐसे क्षेत्र को नगरीय क्षेत्र कहा जाता है। और लास्ट में आइए जान लेते हैं शहर या सिटी किसे कहते हैं। तो एक लाख और उससे अधिक जनसंख्या वाले नगरों को शहर या सिटी कहा जाता है।
तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जनसंख्या के संबंध में महत्वपूर्ण शब्दावली और अवधारणाएं। इसमें आपने दोस्तों जनसांख्यिकी, उसका अर्थ, जनगणना के प्रमुख सिद्धांत, शब्दावलियां, जनसंख्या घनत्व, लिंगानुपात, दशकीय वृद्धि दर, शहर, नगरीय क्षेत्र आदि के बारे में विस्तार से जाना, जो आपकी जानकारी और समझ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इस टॉपिक को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।